अगर आपका भी चालान हो गया है तो E challan dot Parivahan dot G O V dot in पर जाकर आप अपना चालान ऑनलाइन पे कर सकते हैं। चालान को भरने के लिए आपके पास या तो चालान नंबर होना चाहिए, आपके पास मैसेज आया होगा, या फिर आपके पास व्हीकल नंबर होना चाहिए। अगर व्हीकल नंबर होगा तो फिर आपको इंजन नंबर या चेसिस नंबर के लास्ट के फाइव डिजिट भी डालने पड़ेंगे, वो डिटेल होना ज़रूरी है। डीएल नंबर से भी आप अपने चालान की डिटेल को चेक कर सकते हैं। अब मान लीजिए मेरे पास एक ये चालान हो गया है और इसका एक मैसेज आया हुआ है, एक चालान इशूड अगेंस्ट दिस गाड़ी, total challan amount is this, for more details आप इस लिंक पे क्लिक करके भी पे कर सकते हैं। तो मेरे पास ये चालान नंबर आ गया है, इस चालान नंबर को यहाँ से कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे चालान नंबर वाले कॉलम में पेस्ट करेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे। कैप्चा डालने के बाद में आप गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो आपकी चालान की डिटेल्स आ गई हैं। जी हाँ, कि एक चालान स्टेटस पेंडिंग शो कर रहा है, यानी कि अभी तक आपका ये चालान पेंडिंग है। आप यहाँ से चालान प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आप अपनी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं, एक पीडीएफ फाइल जनरेट हो जाती है। यहाँ से आप इसको प्रिंट भी ले सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी व्हीकल की कंप्लीट डिटेल शो करेगा। जैसे मेरा ये टू व्हीलर है, इसका नो पार्किंग का चालान है और ये आप फोटो में जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो मेरा टू व्हीलर है रोड साइड किनारे खड़ा हुआ था, रोड की जो वाइट पट्टी है उसके अंदर थोड़े से एरिया में खड़ा हुआ था और यहीं लोकल मार्केट में इसका चालान हो गया। तो ये ऑनलाइन चालान जनरेट करके मेरे पास मैसेज आ गया। अभी मैंने डिटेल्स अपनी चेक कर ली हैं, मुझे कंफर्म हो गया कि ये क्या चालान है। मुझे पता भी नहीं था ये चालान हो चुका मेरा, क्योंकि दो ही मिनट के लिए व्हीकल वहाँ पे खड़ा हुआ था बाई मिस्टेक। तो अब यहाँ पे आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो मोबाइल नंबर का वेरिफिकेशन मांग रहा है, अपने मोबाइल नंबर डाल दीजिए। ओटीपी कोड आएगा, मोबाइल नंबर वही डालिए जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। ओटीपी आएगा, ओटीपी एंटर कर दीजिए। जैसे आप ओटीपी एंटर कर देंगे फिर से आपको ये डिटेल शो करेगा आपके चालान की कि आप रीवेरीफाई कर सके अपने डिटेल्स को। लाइक अभी आपको पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है सबसे पहले कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ कैसे पे करेंगे, P N B, S B I कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू करने के बाद में नेट बैंकिंग का अमाउंट नील रहेगा और अगर आप आ, किसी तरह के टू थाउजेंड से ऊपर का चालान है तो कुछ चार्ज लगता है। अभी फाइव हंड्रेड का है तो हमारा कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। ये सारी डिटेल्स हैं, कौन से ऑफिस में जाएगा, ऑफिस ने mini secretariat, police office, SP office Narnaul, आपका superintendent police of Narnaul address है, वहाँ उनका ट्रेजरी अकाउंट है, वहाँ फाइव हंड्रेड रुपीज़ जाएंगे, receipt under the Indian motor vehicle act. So कह रहा है please verify your details you have entered, do you want to continue, yes, all details if okay then okay कर दीजिए। और इसके बाद में आप ट्रांजैक्शन प्रोसीड कर लेंगे फर्दर पेमेंट के लिए। ऑनलाइन मोड में आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, किसी भी मोड से आप पे कर सकते हैं। तो यहाँ हम कार्ड के थ्रू पे करने वाले हैं, कार्ड की डिटेल डाल दीजिए, सिंपल है। कार्ड नंबर डालने के बाद और ये आपका challan payment has been successfully received. इस तरह आपके चालान की व्हीकल नंबर, ट्रांजैक्शन आईडी और पूरा रेफरेंस डिटेल आ गया। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं और एक मैसेज भी आपके पास शो हो जाएगा कि आपका चालान पे हो गया। इस तरह आप किसी भी व्हीकल का ऑनलाइन चेक करके आपका कोई चालान है कि नहीं पेंडिंग, और इस तरह ऑनलाइन आप पे कर सकते हैं किसी भी व्हीकल का। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.